विवाह का उद्देश्य है कि हम एक सक्षम, सबल और सामर्थ्यवान संतति को जन्म दें। लेकिन आज के समय प्राय विवाह सुख भोग का साधन रह जाता है। बच्चों के अंदर जो स्पर्म काउंट्स हैं, यानी शुक्राणु, उनका अभाव होने की वजह से प्रजनन की क्षमता नहीं होती है। और सीधा सा अब तो विज्ञान साफ साफ बता रहा है कि एक मिलीलीटर एमएल जिसको आप बोलते हैं, उतने वीर्य में हमारे पास मतलब पंद्रह लाख से लेकर के पंद्रह मिलियन से लेकर के 200 मिलियन तक स्पर्म्स होते हैं। लेकिन अगर 39 मिलियन से नीचे स्पर्म काउंट रह जाता है तो ऐसा व्यक्ति संतान को जन्म देने यानी गर्भ स्थापन करने के लायक नहीं होता है। ये पुरुष बंध्यत्व कहलाता है। विडंबना ये है कि आजकल बच्चों से कहते हैं कि भाई आप संतान अभी दो साल, पाँच साल, सात साल हो गए, संतान क्यों नहीं हो रही? तो वो शुरू में यही कहते हैं, साहब हमने अभी प्लान नहीं किया है। ये प्लान का विषय नहीं है, ये तो गृहस्थ का उद्देश्य है। पहला प्रसाद सुसंतति होना ही चाहिए, और यदि ऐसा नहीं हो पा रहा है तो बजाय संकोच के छिपाने के आपको कारण स्पष्ट बताना चाहिए, क्योंकि कुछ भी चीज़ बिना कारण के नहीं होती है। जब बंध्यत्व है यानी आप गर्भस्थापन करने लायक नहीं हैं, तो इसका मतलब है कि कुछ कमी है। और प्राय पांच मुख्य कारण इसके होते हैं जिस वजह से शुक्राणुओं का अभाव शरीर में हो जाता है। उन कारणों में मुख्य कारण है मोटापा, जिसको ओबीस कहते हैं। दूसरा कारण है डायबिटीज़। तीसरा कारण है सिगरेट, शराब या एडिक्शन। और एक और कारण है, वो कारण कहलाता है आपका जो कपड़े पहनने का तरीका है वो आप नहीं जानते। यानी हम एक ज़माना था जब कच्छे पहनते थे लोग, लेकिन अब उन शॉर्ट्स को ना पहन करके चांगिए पहनते हैं, यानी जिस जो टाइट वस्त्र है उसको पहनते हैं, जिस वजह से हमारे जो टेस्टीज़ हैं, क्योंकि शुक्राणु बनते हैं टेस्टीज़ में, अंडकोश में, और उनको अगर आप पूरी तरह से जकड़ करके रखेंगे तो स्वाभाविक है कि उसमें गर्मी पैदा होती है और शुक्राणु गर्मी में मरते हैं, वो पनप नहीं पाते। और इसीलिए देखो कुदरत के निज़ाम को समझना चाहिए, चाहे मनुष्य हो और या पशु हो, अंडकोश को शरीर से बाहर ही रखा गया है जिससे कि वो गर्मी से बचे रह सकें और विडंबना ये हो रही है कि लोग सोना बाथ लेने लगे हैं, हॉट बाथ में ज़्यादा रस लेते हैं क्योंकि वो आराम से नहा लेते हैं उसमें, लेकिन वो गर्मी उनके शुक्राणुओं को मारने वाली होती है। और एक मुख्य कारण शुक्राणुओं के कम होने का है कि लैपटॉप, यानी जिन गोदों गोद में बच्चे खेलने चाहिए थे उन गोद में हमने कंप्यूटर रख लिए हैं और लैपटॉप का हमारे सीधे सीधे विकिरण इन अंगों से होने की वजह से भी शुक्राणुओं का अभाव होता है। तो एक तो इन कारणों का निदान हमें करना चाहिए, हम अपने टेस्टीज़ को सुरक्षित करें और उनको ठंडे वातावरण में रहने का मौका दें, यानी जो लूज़ क्लॉजिंग है वो पहननी चाहिए। जब आपको खास मेहनत करनी है, व्यायाम करना है, योग साधना की जटिल क्रियाएं करनी है, तो आपको लंगोट धारण करना चाहिए। लेकिन जो अधिकांश समय है उस समय शरीर को जकड़न से फ्री रखना चाहिए। जब ऐसा हो जाए तो जहाँ <clears throat> योगिक क्रियाएं आपके लिए सहयोगी हैं वहाँ कुछ आहार भी सहयोगी होते हैं। इसमें हम लोगों को ख़ास तौर से बड़ी आसान आसान सी मिलने वाली चीज़ें हैं। दालचीनी आपके घर में है, दालचीनी का प्रयोग करिए, दालचीनी का पाउडर बना लीजिएगा और तीन ग्राम मात्र दालचीनी रात्रि को सोते समय उष्ण दूध के साथ, गर्म गाय के दूध के साथ उसका सेवन करें तो ये आपके शुक्राणुओं के अभाव को दूर करेगा। इसी तरह से एक बहुत ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको आप फेंक देते हैं। इमली तो खाते हैं, लेकिन मज़े की बात है कि इमली जो है पौरुष का क्षय करती है, लेकिन इमली का बीज जो है शुक्राणुओं को बढ़ाने वाला है और वीर्य को गाढ़ा भी करने वाला है। तो इमली की जो गुठली जो अक्सर फेंक देते हैं उसका पाउडर बना लीजिएगा और उसका पाउडर आप सेवन करें, लेकिन जो उसका पाउडर तीन ग्राम की मात्रा में ही सुबह के समय सेवन करें और वो भी दूध के साथ होना चाहिए, लेकिन वो गर्म दूध के साथ नहीं, वो गर्म करके यानी बॉयल्ड दूध को ठंडा करने के बाद उसके साथ करना चाहिए। एक बहुत प्यारी सी चीज़ है जिसको हम वट बोलते हैं, बरगद बोलते हैं। तो बरगद के जो पत्ते हैं, मतलब उनका दूध विशेष रूप रूप से शुक्राणुओं को बढ़ाने वाला होता है। और आप बरगद के दूध को बताशे में, यानी बरगद का पत्ता तोड़ेंगे तो बताशे में उसको डालिए, उसमें पत्ते में से दूध टपकेगा। तो इस तरह से लगभग छः बूंद भी अगर आपको मिल जाती हैं तो एक बताशे में छः बूंद डाल करके आप खाली पेट उसका सेवन करिए और उसके ऊपर धारोष्ण दूध पीजिएगा। धारोष्ण दूध अब तो जानते भी नहीं लोग किसे कहते हैं। ये सीखने के लिए भी आपको मोक्षायतन योगाश्रम में शायद आना पड़ेगा, योग की शरण में आना पड़ेगा। धारोष्ण का मतलब है जैसे माँ का डायरेक्ट दूध हम पी करके खूब पलते हैं, बढ़ते हैं, ऐसे ही जो गौ माता दूध देती है तो उसको जो दूध निकलते के साथ जो हम सेवन करते हैं उसको एक रुमाल मलमल का गिलास के ऊपर ढक दें और उसमें धार ली जाए दूध की, तो वो वाला जो दूध है उस सेवन करने के लिए उसको हम धारोष्ण दूध कहते हैं, उसका आप सेवन करिएगा। तो आप देखेंगे कि केवल मात्र एक हफ्ता अगर इसका प्रयोग करते हैं तो आपके स्पर्म काउंट्स में बढ़ोतरी शुरू हो जाएगी और आप एक अच्छे संतान को जन्म देने लायक हो जाएंगे। सिंह आसन आत्मविश्वास बढ़ाने वाला आसन है और आत्मविश्वास के साथ साथ जो हमारे अन्य लाभ हैं इससे वो तो हमको मिलेंगे। तो इसलिए सिंहासन कैसे करते हैं कि पद्मासन इसमें हम लगा लेते हैं इस प्रकार से, और पद्मासन लगा करके फिर हम पद्मासन के भरोसे आगे की तरफ इस प्रकार आकृति ले लेते हैं। ये पोजीशन, यानी अंगुली अंगुली अंदर की तरफ रहती हैं और जो कलाई है वो बाहर की तरफ रहती है। कमर दबी हुई है, सीना ऊंचा है और श्वास भर करके आंखों को पूरा खोलना, जिह्वा को पूरा बाहर निकालना और फिर लंबी गर्जन इसमें करनी होती है। फिर नाक से आराम से सांस ले लेते हैं, फिर एक बार फिर से। पूर्व स्थिति में आ जाते हैं। और सिंह आसन के बाद हम लेते हैं महामुद्रा आसन। महामुद्रा भी वीर्य को संयत करने वाली है और हमारा जो ReproductiveOrgans हैं उनको नॉर्मल बनाने वाली ये क्रिया है। एक बार आसन खोल लेते हैं और फिर महामुद्रा में पैरों को चौड़ा खोल करके और एक पैर को इस तरह से नीचे सीवनी नाड़ी पर स्पर्श करते हैं। सीवनी नाड़ी का मतलब है वो नाड़ी जो हमारे शुक्राणुओं को कंट्रोल करती है। मलम त्यजेत कुहुनाड़ी मूत्रम मुंचति वारुणी चित्राख्या सीवनी नाड़ी शुक्र विमोचन कारिणी। जो, जो सीवनी नाड़ी है उसका कार्य शुक्राणुओं को कंट्रोल करना है। तो इसमें एड़ी जो हमारे अंडकोश से नीचे गुदा तक लाइन बनी हुई है उसके ऊपर लग जाती है और पैर का जो पंजा है वो जंघा के साथ टच करता है, तलवा पूरा इसके साथ चिपक जाता है इस तरह से। और फिर जो पैर फैला हुआ है उस तरफ साइड में घूम जाते हैं और श्वास भर करके जैसे जैसे हाथ ऊंचा जाए श्वास भर लिया जाए और फिर सांस छोड़ते हुए फैले हुए पैर की तरफ झुकना, इसको पकड़ लेना और अंगूठे को इस तरह से हुक बना करके फंसा लेते हैं उंगली में। इससे हमारे ब्रह्मचर्य को और नेत्र ज्योति को दोनों को ही लाभ मिलता है, क्योंकि खड़ाऊं पहनने में यही दबाव पड़ता है। और फिर जितना हो सके आगे झुकना, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका घुटना से माथा लग जाए। मैं जानता हूँ कि जो पहले से ही समस्याग्रस्त लोग हैं वो उस स्थिति में नहीं पहुँच पाएंगे एकदम से, लेकिन अगर आप इसे रोक करके यहाँ रुके हुए हैं, यानी अंगूठा हुक बना हुआ है और जो हमारी एड़ी है वो सीवनी नाड़ी पर दबाव दे रही है, तो इतना मात्र भी पर्याप्त है। सिर को ढीला छोड़ दीजिए, आगे झुकिए ऐसे, और फिर श्वास भरते हुए वापस पूरा सीना ऊंचा कर लेते हैं और प्रार्थना की स्थिति में लौट आते हैं। ऐसा करने के बाद यही स्थिति दूसरे पैर पे भी दोहरानी होती है, उसमें हम पैर को पोजीशन बदल जाएगी और क्रिया जो है वो उसी प्रकार से होगी। इसके बाद हम लेते हैं मत्स्येंद्र आसन। मत्स्येंद्र आसन में बाएं दाहिने पैर को इस प्रकार से मोड़ लेते हैं कि एड़ी हिप्स को टच कर जाए और दूसरा पैर ऐसे खड़ा कर लेते हैं कि जो दाहिना पैर है उसको क्रॉस कर लिया जाए पैर के द्वारा, और फिर जो हमारा दाहिना बाजू है उससे बाएं पैर को दबा लेते हैं। इस प्रकार हाथ ऊंचा उठाया, श्वास भरा और फिर ऐसे जो बाजू पीछे गया है उसी तरफ घूम करके देखना, श्वास चलता रहेगा। इस अवस्था में यथा सामर्थ्य अपने स्टैंडर्ड बना करके 10 से 15 श्वास तक रुकें और फिर उसके बाद इसी तरह से पैर की स्थिति बदल लेंगे और दूसरे पैर को, यानी इस बार बाएं पैर को हमने दाहिने हिप से टच कर दिया है और जो दाहिना पैर है उसको हम खड़ा कर लेते हैं इस प्रकार, और फिर इसको बगल में दबाएंगे और पीछे घूम करके देखना।
ये डायबिटीज़ को कंट्रोल करने वाला आसन है। और आप जानते हैं कि डायबिटीज़ की अवस्था में शुक्राणु जो हैं वो बहुत कम रहते हैं, इसलिए डायबिटीज़ भी शुक्राणुओं के कम होने का एक कारण है। तो आप इस आसन को करेंगे तो डायबिटीज़ भी कंट्रोल रहेगी। इसके बाद हम लेते हैं सर्वांगासन। सर्वांग आसन में सारे अंग उठ जाते हैं ऊंचे, यानी हम बैठे हैं, लेट जाएंगे और फिर पैरों को ऊंचा उठाएंगे, कमर को ऊंचा उठाएंगे, अपनी कमर को हथेलियों से ऐसे सपोर्ट दे लेंगे। इस तरह से ऊंचा उठेगा कि शरीर सीधा ऊपर हो जाए। इसको अंग्रेजी में शोल्डर स्टैंड भी कह देते हैं। और ठुड्डी हमारी कंठकूप को टच कर जानी चाहिए। जब तक ऊपर रुके रहते हैं, आंखें खुली रहती हैं, पैरों के पंजों पे नज़र टिकी रहती है और वापस पैरों को ज़मीन पे ला करके सांस को छोड़ देते हैं। इस प्रकार से ये हुआ हमारा सर्वांग आसन। श्वास भरते हुए उठ जाते हैं। इसके बाद हम लेते हैं शीर्ष आसन। शीर्ष आसन स्वाभाविक है कि सब लोगों को एकदम से उसका अभ्यास नहीं होता है, और लेकिन यदि आप इसको करते हैं तो ये बहुत बहुत अधिक लाभकारी आसन है।
धीरे से वापस पूरी स्थिति में आ जाते हैं और फिर जितनी देर हमने शीर्षासन किया उतनी देर के लिए ही हम खड़े होकर के शरीर को नॉर्मल कर लेते हैं। लेट करके थोड़ी देर के लिए विश्राम कर लेना चाहिए। इसमें प्रयत्न शैथिल्यम, यानी बिल्कुल बदन को ढीला छोड़ करके आराम करना।